नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान की साल की तीसरी फिल्म डंकी रिलीज हो गई है। फिल्म की रिलीज से पहले डायरेक्टर राजकुमार हिरानी ने खुलासा किया कि उन्हें डंकी फिल्म बनाने में जालंधर के एक अनोखे डिजाइन के घर ने प्रेरित किया, जिसमें उन्हें उक्त फिल्मी बनाने का सुझाव आया। शाहरुख खान के production house Red Chillies Entertainment की ओर से शेयर किए गए डंकी डायरीज नामक वीडियो में हिरानी ने यह खुलासा किया। वीडियो में हिरानी ने जालंधर के उस घर की फोटो भी दिखाई जिसकी छत पर सीमेंट का बड़ा सा हवाई जहाज बना हुआ है। इस हवाई जहाज पर बड़े-बड़े अक्षरों में एयर इंडिया भी लिखा हुआ है। फोटो के बारे में विस्तार से बताते हुए हिरानी ने कहा कि ये फोटो किसी प्रकार से एडिट नहीं की गई है, ये एकदम रियल फोटो है जिसमें घर के ऊपर जहाज बनाया हुआ था। जालंधर और आसपास के इलाके में इस तरह के बहुत सारे घर बने हुए हैं। हिरानी ने कहा कि पंजाब में ऐसे कई घर हैं जहां उनकी छतों पर हवाई जहाज बनाए गए हैं। मैं देखकर आश्चर्यचकित था। फिर मैंने इसका कारण जानने की कोशिश की, इसके पीछे पंजाब के लोग ऐसा क्यों करते हैं। हिरानी ने वीडियो में कहा कि ये तस्वीर तब ली गई थी जब हमने डंकी फिल्म बनाने का फैसला किया था, जिसके बाद उन्होंने घर का दौरा भी किया। मुझे पता चला कि यह सांस्कृतिक चीज़ है, जहां अगर घर का कोई बच्चा या परिवार का सदस्य लंदन, कनाडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया जैसे देश में जाता है तो फिर वे इसे प्रदर्शित करने के लिए अपने घर की छत पर एक विमान बनाते हैं। बातचीत का हिस्सा रहे एक्टर शाहरुख ने कहा कि गर्व का क्षण है कि परिवार का कोई सदस्य विदेश गया है। मैंने कई बार पंजाब में शूटिंग भी की है, जहां मैंने भी घरों के ऊपर जहाज बने देखे थे, मगर मुझे तो लगा कि ये सिर्फ एक पानी की टंकी है। शाहरुख ने कहा कि करीब चार साल पहले हिरानी ने मुझे फोटो दिखाई थी, जिसके बाद से हम डंकी फिल्म बनाने का सोच रहे थे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।